स्वागत है जी आपका Sports Hour पर। मेरा नाम है आकाश और बात करेंगे हारिस रऊफ की। हारिस रऊफ की स्टोरी इतनी इंस्पिरेशनल है, इतनी इंस्पायरिंग है कि मैं रिकमेंड करूंगा इस वीडियो के बाद, क्योंकि ये एनालिसिस है ESPN cricinfo की एक डॉक्यूमेंट्री की, जिसे हर कोई एक एस्पायरिंग क्रिकेटर, हर कोई एक जो टीनेज में कोई लड़का है जो क्रिकेट क्रिकेटर बनने का सपना देखता है, लेकिन किन्हीं वजहों से, चाहे वो फाइनेंशियल हो, चाहे कोई भी एक रीजन रहा हो कि जिसकी वजह से वो हेजिटेट कर रहा है कि क्या मुझे अपने सपनों के पीछे भागना चाहिए या नहीं, क्या मतलब ये मुझे अलाउड है, क्या मैं ऐसा कुछ कर पाऊंगा, क्या फियर ऑफ फेलियर जो होता है बच्चों में कि अगर नहीं कर पाया तो क्या हो जाएगा, उन सभी ये सारी डाउट जिन भी बच्चों के जहन में है तो जरूर ये वीडियो भी देखिएगा, क्योंकि ये उस डॉक्यूमेंट्री के एनालिसिस है। और उसके बाद आप जरूर देखिएगा ESPN cricinfo की वो documentary, they are the best, मतलब वो सबसे बेस्ट तरीके से आप कह सकते हैं वो सारे इमोशंस डालना, चाहे वो प्रोडक्शन का काम हो, वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है। और मैंने जितनी भी बार, मैं बहुत बार ये वीडियो देख रहा हूं, मैं कल से ये वीडियो देख रहा हूं और मेरा मन था कि एनालिसिस करूं, क्योंकि मतलब हारिस रऊफ की जो स्टोरी है वो आप कह सकते हैं इंडिया और पाकिस्तान में बहुत सारे बच्चे, और ये बहुत सारे, क्योंकि इंडिया की पॉपुलेशन आप बात कर लीजिए, पाकिस्तान की पॉपुलेशन आप बात कर लीजिए, टेनिस बॉल क्रिकेटर्स बहुत होते हैं, तो कहीं ना कहीं ये बहुत सारे बच्चे रिलेट कर पाएंगे कि क्या वो एक, एक डिफरेंस होता है ना कि सोच का, मेंटालिटी का, कि मैं ऐसा कर देता तो मैं, मैं भी आज उसकी जगह होता, आज हारिस रऊफ जैसा मेरा भी नाम होता, पर वो ऐसा नहीं कर पाते हैं। तो ये वही स्टोरी है जी, जो हार्ड वर्क आप कह सकते हैं, परसीवरेंस, जो जितना भी स्ट्रगल होता है इवेंचुअली वो उस तरीके की सक्सेस आपके सामने लाता है, अगर आप गिव अप नहीं करते कि जब दुनिया आपके बारे में बात कर रही होती है। लेकिन एक समय ऐसा था उनकी लाइफ में कि जब क्रिकेट खेलने के लिए उनको पिता से डांट पड़ती थी, आप कह सकते हो उनकी फैमिली की जिस तरीके की फाइनेंशियल कंडीशन थी, जो सिचुएशन थी, वो उनको बिल्कुल अलाउ नहीं करती कि आप ऐसे बड़े-बड़े सपने देखें। लेकिन उन्होंने सपने देखे और सपने ऐसे पूरे करे कि आज दुनिया उनके बारे में बात कर रही है कि भाई इस स्पीड सेंसेशन की कहानी क्या है। कहानी की शुरुआत ऐसे होती है जी, अगर मैं आपको उनके करियर के एक सबसे आप कह सकते हैं ना डिफाइनिंग मोमेंट उसका जिक्र करें तो हारिस रऊफ, मतलब आप देखते हैं कि भाई कोई भी टेनिस बॉल क्रिकेटर है, पाकिस्तान में Tape Ball बहुत ज्यादा प्रोमिनेंट है, चाहे वो वसीम अकरम, वकार यूनिस, इमरान खान, लेजेंडरी फास्ट बॉलर जो फास्ट बॉलर्स प्रोड्यूस करता है पाकिस्तान, तो वहां पर एक कॉमन चीज है, ज्यादातर वो लड़के मतलब अर्ली डेज में इंडिया में भी सेम वही कल्चर है, इंडिया में Tape Ball का नहीं है, बच्चे टेनिस बॉल से ज्यादा खेलते हैं, लेकिन उसका ही एक आप कह सकते हैं एक अलग सा ही उन्होंने एक वर्जन निकाल दिया टेप टेनिस बॉल का कि टेनिस बॉल पर टेप करना, पूरी उस पर टेप टेपिंग कर देना, सीम बना देना, तो उस तरह की क्रिकेट वहां पर प्रोफेशनल भी खेली जाती है। तो हारिस रऊफ ने जिस दिन सोचा कि भाई मैं ट्रायल्स तो देके आ जाऊं एक बार, कम से कम आपको ये ना लगे कि यार मैंने एफर्ट नहीं लगाए और मैंने अपनी तरफ से वो पूरे कोशिश नहीं करी कि उसके बाद मैं बाद में रिग्रेट करूं कि यार मैं वहां नहीं पहुंच पाया। उन्होंने विजन करा और आप कह सकते हैं ग्रैंड ट्रंक रोड, वो इस्लामाबाद से जाते हैं गुजरानवाला, 2017 ट्रायल्स थे, ओपन ट्रायल्स थे, कंडक्ट किए गए थे, आकिब जावेद साहब वहां पर थे। तो इस तरीके की वहां पर कहानी होती है और द, मतलब कहते हैं कि जो कोच साहब थे उनके, अब उनकी वहां पर आप कह सकते हैं डेथ हो गई उसके बाद। तो उस, उसके बाद हमने देखा कि भाई वो जो डिसाइसिव डे था उनके, उनकी लाइफ का, और कहीं ना कहीं उसमें यही बात होती है कि आप एडवर्स सिचुएशन देखकर, ऑपोजिट सिचुएशन देखकर या तो गिव अप कर दो, या फिर आप कहते हो कि नहीं भाई ठान लिया, अब करना तो करना है, चाहे उसके लिए कुछ भी करना पड़े, चाहे उसके लिए आपको जो ताला लगा हुआ है गेट पर उस गेट को भी तोड़ना पड़े, लेकिन आज का ये दिन वही है, यही डिसाइड कर देगा कि जो एक्स्ट्रा एफर्ट लगाया था शायद उसके रिजल्ट्स आगे देखने को मिले। तो ऐसी चीज होती है जी। और हारिस रऊफ जाते हैं ओपन ट्रायल्स में, हजारों लोगों को वहां पर देखते हैं, हजारों बच्चे वहां पर आए हुए होते हैं, और कहीं ना कहीं जैसे ये भी आप रिलेट कर पाएंगे वो बच्चे जो एस्पायरिंग क्रिकेटर्स होते हैं कि यार इतना कंपटीशन है, मैं कर, मैं अचीव कर पाऊंगा। और हारिस ने ये चीज नहीं सोची कि मैं अचीव कर पाऊंगा, उन्होंने कहा भाई जब आया हूं तो अपना हंड्रेड परसेंट देके जाऊंगा, चाहे मुझे घंटों बैठना पड़े। उनके साथ उनके दो दोस्त ट्रेवल कर रहे थे उस दिन, ओपन ट्रायल्स का दिन था, हजारों लोग थे। और जब भाई आपको अपने एबिलिटी पर इतना बिलीफ होता है तो डेफिनेटली रिजल्ट्स भी देखने को मिलते हैं। हारिस वहां पर लगातार राउंड्स पार करते गए और उनकी उम्मीदें बढ़ती गई, और इवेंचुअली जब आखिरी में जो शॉर्टलिस्टेड बच्चे थे, जो आप कह सकते हैं उस वक्त प्रीमियर यंगस्टर्स होंगे फास्ट बॉलिंग के पाकिस्तान में, जो अस्सी बयासी माइल्स पर आवर, मतलब ये हम इंटरनेशनल क्रिकेट में टॉप बॉलर्स की स्पीड वो विंडो होती है अस्सी से पिचासी, अस्सी से नब्बे माइल्स एन आवर। ये किलोमीटर्स में आप देख रहे हैं एक सौ तीस से एक सौ चालीस, एक सौ पैंतालीस उसके बीच। तो भाई वहां पर अस्सी बयासी माइल्स पर आवर वाले बॉलर्स तो साइड में कर दिए थे शॉर्ट लिस्टेड आकिब जावेद वहां पर जो पाकिस्तान के लेजेंडरी फास्ट बॉलर रहे हैं वो वहां पर शॉर्ट लिस्ट कर रहे थे। तो भाई वहां पर इस तरीके की खबर आती है कि भाई एक लड़के की वहां पर मीटर रीडिंग जो है और वहां पर उस तरीके की आती है कि उसमें मेंशन होता है कि अट्ठासी माइल्स एन आवर, अट्ठासी माइल्स एन आवर। फिर तो भाई ये सब चीज देखकर मतलब वहां पर थोड़े से चौंक जाते हैं कि कोई बात नहीं, वहां पर मीटर रीडिंग में जो आपके पास स्पीड गन है, स्पीड गन की ये कोई मिस्टेक होगी, अट्ठासी नहीं कर पाएंगे। लेकिन जब हारिस रऊफ वहां पर दूसरी बॉल करते हैं वो होती है जी ninety miles per hour, ninety miles per hour आप देखते हैं इंटरनेशनल क्रिकेट में जो प्रीमियर फास्ट बॉलर्स होते हैं वो उस पेस पर ऑपरेट करते हैं।
तो सब शॉक्ड रह गए, भाई 90 माइल्स एन आवर। और जब तीसरी उनकी आप कह सकते हैं अटेम्प्ट होती है हारिस रऊफ की, तो वहां पर जितने भी लोग हो जाते हैं वो सन्न रह जाते हैं, क्योंकि जब मीटर रीडिंग सामने आती है तो former fast bowler Aaqib Javed कहते हैं दिस इज इट, हमारे ट्रायल करवाने का जो पर्पस था वो पूरा हो गया है। बयानवे माइल्स पर आवर, जो आप ये फोटो देख रहे हैं 92.3 माइल्स पर आवर, ये उस ट्रायल्स की फोटो है। और देख रहे हैं कि जब एक लीन छिहत्तर छिहत्तर केजी वेट कैटेगरी उस समय उनकी वो था, उस उस एक लीन बॉडी वाला लड़का जो बयानवे माइल्स पर आवर की स्पीड से बॉलिंग करता है, जो आप इंटरनेशनल क्रिकेट में ओवर द ईयर सुनते आए हो, the likes of Brett Lee, Shoaib Akhtar, भाई मतलब आप आप आपको वो आप उनसे रिलेट करते हो इंटरनेशनल क्रिकेट के सबसे फियरसम फास्ट बॉलर्स। तो भाई आपने देखा है एक एक यंगस्टर आता है जो Tape Ball ही क्रिकेट खेलता है और उसने रेड, आप कह सकते हैं आउट ऑफ नोवेयर लेदर, उसने लेदर बॉल से उतनी क्रिकेट तब तक नहीं खेली थी। तो वहां पर हारिस रऊफ बयानवे पॉइंट तीन माइल्स पर आवर की बॉल फेंकते हैं और सभी को चौंका देते हैं। और lahoreqalandars कहीं ना कहीं उनको पता चल गया कि यार हमें एक हीरा मिल गया है, we have finally found a diamond, और इसको अब आपको निखारना है, इसको उस तरीके से प्रिपेयर करना है, एकदम से अनलीश नहीं करना है, इसको पहले तैयार करना है जिससे कि इसको पांच दस साल क्रिकेट पाकिस्तान के लिए खेलते हुए, विजन थे आकिब जावेद की, जो खुद पाकिस्तान के एक बड़े प्रोमिनेंट फास्ट बॉलर थे। अनफॉर्चुनेटली नाइंटीज में जब वसीम, वकार, जब उस उस एरा में आप खेलते हो तो आपका नाम उतना नहीं लिया जाता, लेकिन आकिब जावेद भी एक बहुत क्वालिटी फास्ट बॉलर थे नाइंटीज में। नाइंटीज की आप बात करते हैं तो भाई लाहौर की हमने बात करी कि तो lahoreqalandars में फिर ये मतलब एक सनसनी सी बन गए वहां पर। तो उन्होंने वहां पर यही कहा कि भाई एक लड़का मिल गया है जो आपको आगे आने वाले समय में बहुत ज्यादा सर्व करने वाला है। तो कहीं ना कहीं उनको लेकर आकिब जावेद ने कह दिया इसके साथ जल्दबाजी नहीं करेंगे, इसके साथ भाई मेहनत करेंगे। हारिस रऊफ अपने घर निकलते हैं वापस इस्लामाबाद, तो भाई उनके पास मीडिया के कॉल्स आने लग जाते हैं, ये होने लग जाता है लड़का कौन है, सब पूछना चाह रहे हैं। कह रहे कि भाई फोन, जब किसी का फोन नहीं आता था उस दिन तक, और उसके बाद ऐसा रहा कि फोन ही आपका हैंग हो गया कि इतने फोन्स आ रहे हैं, सब पूछना चाह रहे हैं ये लड़का है कौन जिसने ओपन ट्रायल्स में आकर एक Tape Ball का खिलाड़ी out of nowhere 92 miles per hour की बॉल कर दी है और दुनिया उसके बारे में, पाकिस्तान उसके बारे में बात कर रहा है पूरा। अब ये थोड़ी थोड़ी सी रिवाइंड करते हैं कि भाई जब उनके बडिंग ईयर्स थे, जब वो खेलते थे, भाई आस पड़ोस के लोगों का डांटना, घर वालों को नहीं पता, वो Tape Ball cricket प्रोफेशनली खेलने लग गया था, स्कूल की फीस पे नहीं कर पाता था, इसलिए स्ट्रीट्स पर स्नैक्स वगैरह, कचरी बोलते हैं नॉर्मल, वो सब बेचना ताकि अपने स्कूल की एकेडमी की फीस का खर्चा उठा सके, क्योंकि उनके फादर साहब उतने कैपेबल नहीं थे उस वक्त के भाई इन सब चीजों पर भी मतलब वो खर्चा कर पाए या आप कह सकते हैं उतना इन्वेस्ट कर पाए। तो हारिस को समझ आ गई थी कि जो कुछ करना है अभी मुझे करना है, बाद में I make my father proud, और उन्होंने उस तरीके से ही करा।
और उसके बाद जो आता है कि भाई मतलब उसके बाद उन्होंने ही नेवर लुक्ड बैक, पर उनको पता था, उन्होंने यही कहा हारिस रऊफ ने कि यार एक फास्ट बॉलर के लिए ना उसकी एग्रेशन सबसे ज्यादा जरूरी होती है, और मैंने अपनी क्रिकेट में वो इंकॉर्पोरेट की है। मैंने अपनी क्रिकेट में बस एग्रेशन ही रखी है, क्योंकि विदाउट एग्रेशन एक फास्ट बॉलर का मतलब ही नहीं बनता, तो फास्ट बॉलिंग छोड़ दो। ये हारिस रऊफ की कोट है, और कहीं ना कहीं जब वो एक अगर, अगर वो अपने करियर में वो सारी ऊंचाइयां हासिल कर पाए तो एक बड़ी पॉपुलर, एक बड़ी फेमस कोट भी बन जाएगी आगे जाकर। लेकिन उनका यही मानना था कि वो तो भाई हमेशा एग्रेसिव रहते थे अपने बिहेवियर में, उसके, उसका ही रीजन है कि वो एक्सप्रेस पेस पर वो बॉल कर पाते थे। Tape Ball cricket से खेलकर उनकी यूनिवर्सिटी फीस जो सेमेस्टर वाइज होती है सत्तर अस्सी हजार रुपए पाकिस्तान रुपीस की यहां पर बात हो रही है, वो थी, वो उनके लिए पॉसिबल नहीं था, उनके फैमिली के लिए पॉसिबल नहीं था वो सारी चीजें मैनेज कर पाए। तो भाई Tape Ball cricket खेलने का उन्होंने कहा कि ये नशा तभी लगा क्योंकि मैं अपने सारे खर्चे निकाल पा रहा था और अपने सेमेस्टर की फीस देना, क्योंकि उनको, उनका कहना था कि भाई Tape Ball काफी प्रोफेशनल लोग खेलते भी हैं पाकिस्तान में और वहां पर उससे आप अपना खर्चा निकाल सकते हैं। दो लाख रुपए उन्होंने इस तरीके के अमाउंट बताई पाकिस्तान रुपीज में। पाकिस्तान रुपीज में उन्होंने कहा कि दो लाख तक खिलाड़ी बना लेते हैं Tape Ball खेलते हुए, पर उनको पता था कि यार इसकी लॉन्जिविटी नहीं है। तो उन्होंने कहा कि भाई जब हम डायमंड ग्राउंड वहां पर आ, उसके आसपास हम जब शिफ्ट हुए तो उन्होंने पहली बार फर्स्ट क्लास क्रिकेटर्स को रेड बॉल खेलते हुए देखा। ये रिवाइंड में जा रही है स्टोरी थोड़ा। तो उन्होंने कहा कि भाई अब मेरे को पता चला कि भाई हार्ड बॉल क्रिकेट थोड़ी सी नेक्स्ट लेवल की है, उसके लिए उस तरीके से ट्रेन करना पड़ेगा। तो फिर उसके बाद भाई rest is as this is history. उसके बाद हारिस रऊफ ने ठान लिया कि अब अपनी क्रिकेट को नेक्स्ट लेवल करना है, केवल Tape Ball तक सीमित नहीं रहना है। उन्होंने कहा कि उसकी लॉन्जिविटी उतनी नहीं थी। मैं वो कह रहे कि भाई मैं बहुत सारे Tape Ball क्रिकेटर्स को जानता हूं, आप बस वो तभी तक सीमित रह जाते हो और फिर बाद में आपको अपना लाइफस्टाइल मेंटेन करने में बहुत ज्यादा दिक्कतें होती हैं, फाइनेंशियल लॉसेस भी झेलने पड़ते हैं। तो उन्होंने कहा मैं पाकिस्तान के लिए खेलना है, इसलिए वो ट्रायल्स वगैरह देने गए। और ट्वेंटी सेवनटीन फिर ये स्टोरी एक राइजिंग स्टोरी, ऑस्ट्रेलिया जाते हैं प्लेयर डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत, और उसके बाद बीबीएल होना, पाकिस्तान क्रिकेट में एंटर करना, सब कुछ हारिस रऊफ ने बहुत आप कह सकते हैं अपनी मेहनत से अचीव करा। एक साल उनको लगा ट्वेंटी सेवनटीन से ट्वेंटी एटीन, जब आप कहते हैं कि आकिब जावेद ने कहा कि भाई हमें इसको ऐसे नहीं था कि केवल बस अनलीश कर दिया, हम चाहते थे कि ये पूरा तैयार होकर आपका बिल्कुल ही आप कह सकते हैं ना शार्प होकर तब जाकर आए, क्योंकि हम इससे पांच दस साल की क्रिकेट एक्सपेक्ट कर रहे थे। तो विजन तभी कर लेता आकिब जावेद ने कि आगे जाकर ये खिलाड़ी पाकिस्तान को सर्व करने वाला है। बिग बैश में धमाल मचाना, डेल स्टेन को अपना आइडल मानना, फिर उनकी जगह मौका मिलना, ये कोई फिल्मी, ये कोई बॉलीवुड मूवी से कम नहीं लगती इनकी स्टोरी। और जो स्ट्रगल्स थे कि भाई स्नैक्स बेचना, आप कह सकते हैं कि एकेडमी की खर्चा निकालने के लिए, क्योंकि घर वालों को नहीं बता सकते थे, घर वालों से छुप छुपा कर कपड़े दूसरे पहनकर जाना, फिर अपने कपड़े बदलना और क्रिकेट के लिए जाना, एकेडमी खेलना। तो ये इस तरीके की स्टोरीज होती हैं कि जो लोगों को इंस्पायर करती हैं कि नो मैटर what, यार आप इस चीज को ब्लेम मत करो कि आपके पास क्या नहीं था, आप उस चीज के लिए फॉर्चुनेट रहिए कि जो भगवान ने आपको दिया है। और वही हारिस रऊफ ने कहा कि भाई जो टैलेंट था अगर मैं नहीं करता तो वो उसके साथ जस्टिस नहीं होती। और उन्होंने रियलाइज करा कि जब टेनिस बॉल के बाद मुझे रियलाइज हुआ कि लोग मेरे बारे में बात कर रहे हैं, मैं इतना स्पेशल हूं। तो उसके बाद उन्होंने नेक्स्ट लेवल की मेहनत करी। और आकिब जावेद साहब ने एक बहुत बड़ी बात करी है कि उन्होंने कहा कि मैंने बहुत बड़े बड़े बॉलर्स देखे हैं, मैंने बहुत बहुत यंग टैलेंट्स देखे थे, लेकिन जो वर्क एथिक्स हारिस रऊफ की है ना, उन्होंने कहा कि मैंने किसी क्रिकेटर के अपने सामने नहीं देखी। और वो आप देख सकते हो उन्होंने बहुत सारे यंगस्टर्स को शेप अप करा है, चाहे lahoreqalandars के लिए हो। अब lahoreqalandars के लिए आप कह सकते हो उनके कोच साहब की भी एक बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है कि भाई उन्होंने कहा कि जब पता चला कि डेल स्टेन की जगह आपको एक खिलाड़ी वहां पर बैकअप चाहिए होगा, रिप्लेसमेंट चाहिए होगा, जब वो प्लेयर डेवलपमेंट प्रोग्राम के लिए एक बार ऑस्ट्रेलिया हो आए थे, उन्होंने काफी इंप्रेस वहां पर करा था लोकल क्लब से। उसके बाद उन्होंने कहा कि भाई उनके पास कॉल आती है कि भाई आप हारिस अवेलेबल हो पाएंगे, तो उन्होंने कहा मैंने हारिस से पूछा भी नहीं, मैंने कह दिया वो बिल्कुल आएगा। एंड उसके बाद आपने देखा बीबीएल में जो उन्होंने जलवा दिखाया एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी था, जब दुनिया जानने लग गई कि भाई पाकिस्तान का कोई बॉलर आया है जो आप कह सकते हैं कंसिस्टेंटली डेढ़ सौ की स्पीड से 150 किलोमीटर एन आवर्स उस पेस पर कंसिस्टेंटली वहां पर ऑपरेट कर पाता है। और आज वो बॉलर पाकिस्तान का एक प्रीमियर फास्ट बॉलर है। फैमिली को लेकर भी उन्होंने बार बार यही कहा कि यार मेरे लिए सबसे बड़ी एक प्राइड की बात यही है कि जो मेरे फादर साहब सपना देखते थे वो सारे सपने मैंने उनके लिए पूरे करे। और कहा कि भाई जो मैं खर्चा मैनेज कर पाता था, मैं अपनी अपनी मदर की, उन्होंने कहा कि मैं अपनी मदर को हेल्प कर देता था, घर पे बता नहीं रखा था कि मैं टेनिस बॉल से Tape Ball से इतने ज्यादा पैसे कमाता हूं। तो कहीं ना कहीं मतलब ये इंस्पिरेशनल स्टोरी और ज्यादा स्पेशल बन जाती है, क्योंकि बाकी सारी चीजों का ध्यान रखते रखते उन्होंने अपनी क्रिकेट पर इस तरीके से फोकस करा कि आप एक बैलेंस वहां पर बना पाए। एंड उसके बाद मतलब जो बातें उनके फादर साहब की तरफ से आप कह सकते हैं ना कि चेंज ऑफ ओपिनियंस, कि पहले मैं उसको डांट लगाता था, मार पिटाई कर दी, लेकिन जब वो खेलने लग गया पाकिस्तान के लिए उससे बड़ी मोमेंट नहीं है। घर लिया, गाड़ी ली, तो उनके फा-, उन्होंने कहा कि फादर साहब उस तरीके से इमोशनल हो गए थे कि मेरी तो हैसियत नहीं थी कभी गाड़ी लेने की, आज बच्चे ने गाड़ी ले दी। तो इस तरीके की चीजें हैं यार। मतलब अब आप कह सकते हो कि ऐसा भी हो सकता था कि हारिस रऊफ उस दिन गेट पर ताला देखकर वापस अपने घर के चले जाते, ये भी हो सकता था ये हार मान करके अब मैं आया और मेरे से नहीं हो पाया, तो उन्होंने एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं लगाए होते तो स्टोरी डिफरेंट होती। हारिस या तो Tape Ball खेलते रहते ही सीमित रह जाते, कभी ये सपने भी ना देख पाते। लेकिन हारिस रऊफ ने उस दिन सेंस करा कि भाई उनकी लाइफ दरवाजे के उस पार है, तो चाहे इस दरवाजे को तोड़ना पड़े कि भाई जब अपॉर्चुनिटी आती है तो बस शट मत करो, बस नॉक मत करो डोर पर, दरवाजा तो आप कह सकते हैं दरवाजे को तोड़कर अंदर घुस जाओ, पता नहीं लाइफ आपके लिए क्या डेस्टिनी वहां पर लेकर बैठी है। और जैसे हारिस रऊफ की स्पेशल बड़ी स्टोरी, मतलब जब मैंने ये स्टोरी देखी तो मेरे को मन करा कि यार ये ऐसी स्टोरी है जिसको लेकर I think जितने भी बडिंग क्रिकेटर्स होंगे दुनिया के किसी भी पार्ट में, जब आप कहते हैं कि एक मिडिल क्लास या एक आप कह सकते हैं फाइनेंशियली उतने साउंड बंदे नहीं होते, तो वो कहीं ना कहीं उनके सपने शुरू होने से पहले ही मर जाते हैं। बट आई थिंक ये स्टोरी बहुत सारे यंगस्टर्स को इंस्पायर करेगी, मैं होप करता हूं। और अगर जैसा आज आप देखते हैं कि अगर हार्डवर्क के साथ वो आप कह सकते हैं ना कि वो डेडिकेशन मिक्स हो जाए और आपके पास टैलेंट कूट कूट कर भरा हो, तो शायद सक्सेस आपसे दूर नहीं होती। वो हारिस रऊफ की ये कहानी साफ साफ बयां करती है। तो प्लीज जितने भी भाई हैं, और मैं चाहूंगा कि देखते हैं भाई कि कुछ सवाल भी हैं, और आप जरूर देखिएगा ESPN cricinfo पे ये स्टोरी है, और आप बताइएगा अपना ओपिनियन, आपको ये वीडियो कैसी लगी वो भी आप बताइएगा। और जी जी भाई बिल्कुल बिल्कुल भाई बिल्कुल, वेरी स्पेशल स्टोरी, तो इसी वजह से मेरा भी मन था मैं स्टोरी करूं। और आप बताइएगा, अपना फीडबैक दीजिएगा इस स्टोरी के बारे में और जैसा आपको लगे। और प्लीज ऐसे ही आप Sports Hour को सब्सक्राइब करते रहिएगा, कोशिश करेंगे कुछ ऐसी स्पेशल स्टोरीज आपके लिए लाने के लिए। फिलहाल मैं लेता हूं इजाजत। जय हिंद, जय भारत।